दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव हुए, चुनाव का परिणाम आए और अब सरकार बने लगभग एक महीना होने को है। विधानसभा चुनाव का परिणाम आए एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और 18 तारीख को यानी कि अगले छः दिन के अंदर नायब सिंह सरकार को haryana की सत्ता संभाले हुए पूरा एक महीना हो जाएगा। इस सब के बीच में तमाम प्रकार की दोस्तों चर्चाएं हैं, तमाम प्रकार के लोगों के बीच मंथन है। इस समय तो भारतीय जनता पार्टी के लोग भी मंथन कर रहे हैं कि वो 41 सीट कैसे हारे। नवासी सीटों पर चुनाव लड़ी थी भारतीय जनता पार्टी 90 में से। सिरसा के कैंडिडेट का नामांकन वापसी हो गया था, वो आपको ध्यान होगा। बाकी नवासी सीटों पर चुनाव लड़ा था, उनमें से 48 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती और 41 हारी। भाजपा मंथन कर रही है, congress भी मंथन कर रही है कि आखिर वो तिरपन सीटें कैसे हारे, मात्र सैंतीस पर कैसे सीमित रहे। शायद मंथन इंडियन नेशनल लोकदल भी कर रहा होगा कि abhay singh chautala कैसे हार गए, ऐलनाबाद को abhay singh chautala क्यों हारे। जो दावा कर रहे थे किंग मेकर बनने का, मात्र वो दो सीटों पर क्यों सिमटे। और मंथन शायद dushyant chautala भी जरूर कर रहे होंगे कि उनकी अपनी जमानत जब्त क्यों हुई। लेकिन मैं आपके साथ एक और मुद्दे के साथ हूं दोस्तों। चुनाव के अंदर खासकर, वैसे तो समाज के अंदर बन चुका है हमेशा के लिए, लेकिन चुनाव के अंदर खासकर जो जाति, समाज, संप्रदाय, धर्म, ये सब कुछ बहुत हावी रहता है। और राजनीति का, अगर मैं कह दूं राजनीति का भी नहीं, राजनेताओं का, पॉलिटिशियंस का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट ये है कि समाज के अंदर वो जाति और धर्म को के बीच में विभक्त नहीं अगर नहीं तो फिर शायद उनके मकसद जो हल ना हो पाए। मैं आपके साथ इस वीडियो में चर्चा में हूं एक ऐसे मुद्दे को लेकर के जिसको लेकर भविष्य की राजनीति की चर्चा है। और वो चर्चा ये है, वो चर्चा ये है कि कभी प्रदेश की मेन स्ट्रीम में रहा राजनीति के अंदर, कभी प्रदेश की मेन स्ट्रीम में रहने वाला जाट समाज क्या haryana की राजनीति के अंदर आने वाले समय में आधारहीन हो रहा है, और अगर हो रहा है तो फिर उसके पीछे कारण क्या है। खासकर जाट समाज के नेताओं के बीच और जो राजनीति पर बात करते हैं उनके बीच आजकल ये चर्चा का विषय जरूर है। वो भले ही कहीं सुर्खियां बन रहा हो या ना बन रहा हो, लेकिन हुक्के की गड़गड़ाहट के साथ चौपाल पर हो और या फिर राजनीतिक बातें करने सुनने वाले मंच, वहाँ ये ज़रूर बात चलती है। मैं आपको बताता चलूं कि haryana का जब से गठन हुआ 1966 से और अब 2024 तक haryana की राजनीति के अंदर देखिए, हम आपको बता दें कि हम किसी भी प्रकार की जाति और धर्म की राजनीति को बढ़ावा नहीं देते।
ना ही हम जाति और धर्म की बात करना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि ये मैंडेटरी सा जैसे हो जाता है इस समय, वो सब हो चुका है। और मैंने आपसे पहले ही कहा कि राजनीति के अंदर खासकर राजनेताओं का मकसद तब तक पूरा नहीं होता जब तक ये बात नहीं करते, और राजनेताओं की उसी सोच, उसी मकसद को आप तक पहुंचाना हम भी समझते हैं कि आप तक वो बात करें। मैं आपको बात कर रहा था कि haryana की राजनीति के अंदर जाट समाज जो कभी राजनीति की प्रमुख धुरी हुआ करता था, वो धीरे धीरे आधारहीन कैसे हो रहा है, खासकर पिछले एक दशक से। haryana की राजनीति में अगर हम कहें तो चौधरी देवीलाल, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी बंसीलाल, चौधरी भजनलाल, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, चौधरी हुकम सिंह, ये प्रमुख चेहरे हैं जाट समाज के जिन्होंने मुख्यमंत्री के ताज को पहना, मुख्यमंत्री पद की कुर्सी को जिन्होंने सुशोभित किया। लंबे समय तक चौधरी देवीलाल काफ़ी समय मुख्यमंत्री रहे, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला काफ़ी समय मुख्यमंत्री रहे, चौधरी बंसीलाल काफ़ी समय मुख्यमंत्री रहे, दस साल से कुछ दिन कम भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री रहे और लगभग इतना ही चौधरी भजनलाल मुख्यमंत्री रहे। आप जाट समाज से कहेंगे तो मैं आपको बता दूं कि चौधरी भजनलाल haryana के अंदर एक ऐसे नेता थे कि जिन्होंने भले ही बात गैर जाट की राजनीति की रही हो, गैर जाट समाज वाली, लेकिन वो जाट समाज से भी खुद को अलग नहीं मानते थे। और कहा भी जा सकता है कि जो बिश्नोई समाज है वो जाट समाज का ही एक अंग है, जाट समाज की एक ब्रांच शाखा कही जा सकती है। हालांकि चौधरी भजनलाल खुद ऐसे पॉलिटिशियंस थे जो जाट समाज में जाकर कहा करते थे खुद को कि भाई मैं भी थारा हूँ, चौधरी हूँ, मैं भी जाट समाज से हूँ और हम जाटों से अलग नहीं। चौधरी भजनलाल एक ऐसी शख्सियत थे कि अगर वो पंजाबी समाज में जाते थे तो वो कहते थे मैं भी रिफ्यूजी हूँ। हालांकि ये शब्द पंजाबी समाज के लिए गाली के समान है, लेकिन वो कहा करते थे मैं विस्थापित हूँ और पश्चिम पंजाब से, यानी कि जो जिसे अब पाकिस्तान कहा जाता है, वहाँ से मैं भी आया था। मुस्लिम समाज में जा कर के वो दफनाने वाली बात करते थे। तो चौधरी भजनलाल एक ऐसे राजनीतिज्ञ थे कि जो सबके बीच में जाके सबकी सी बात कर लेते थे, व्यापारियों के बीच में व्यापारी, किसान के बीच में किसान, नेताओं के बीच में नेता। जो मैं आपको बता रहा था जाट समाज के नेताओं की बात, तो चौधरी देवीलाल, चौधरी बंसीलाल, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, मास्टर हुकम सिंह और चौधरी भजनलाल, ये वो तमाम नाम हैं जो haryana में लंबे समय तक जिनका नाम रहा। चौधरी हुकम सिंह, मास्टर हुकम सिंह तो कुछ समय के लिए मुख्यमंत्री रहे। बाकी नाम कहें तो फिर पंडित भगवत दयाल शर्मा, राव वीरेंद्र सिंह, इनके साथ में फिर मनोहर लाल खट्टर, बनारसी दास गुप्ता और अब नायब सिंह सैनी, ये तमाम गैर जाट समाज से haryana के मुख्यमंत्री। जो मैं आपको बता रहा था कि कभी राजनीति की धुरी रहे, और अगर ये कह दें कि congress के अंदर पहले चौधरी भजनलाल, चौधरी बंसीलाल और भूपेंद्र सिंह हुड्डा, और दूसरे परिवार से अगर कहें जो दूसरी राजनीति कहें, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी कहें, तो चौधरी देवीलाल की पार्टी। सबसे मेन बात दोस्तों आ जाती है कि क्या ये दोनों जो अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, आज चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का परिवार आज राजनीति के अंदर पूरी तरह सक्रिय है।
क्या जाट समाज को राजनीति के अंदर और खासकर जो मुख्यमंत्री पद से दूर हुआ, क्या इन दोनों राजनीतिक घरानों को भी उसका कितना जिम्मेदार माना जा सकता है? 2004 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने haryana की कमान संभाली। 2004 में haryana के अंदर सड़सठ विधायकों के साथ congress मेजोरिटी में आई थी और congress पार्टी ने चौधरी भजनलाल को एक साइड करके भूपेंद्र सिंह हुड्डा को haryana का मुख्यमंत्री बनाया। जब चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा haryana के मुख्यमंत्री बने, उस समय haryana की राजनीति के अंदर खासकर जो जाट नेता थे, जाट, आपको मैं एक बात और बता दूं दोस्तों कि एक समाज के नेता की बात चलती है ये कि पंजाबी नेता तो पंजाबी समाज से आते हैं, जाट नेता तो जाट समाज से आते हैं, वैश्य नेता तो वैश्य अग्रवाल समाज से आते हैं। वैसे जो राजनेता होते हैं ये सभी समाजों और सभी धर्मों के होते हैं। छत्तीस बिरादरी और चारों धर्म अगर सभी में मिलकर नहीं रहेंगे तो फिर शायद उनकी राजनीति भी पूरी खरी नहीं हो सकती। क्योंकि जिन बात मैं आपसे कर रहा हूं वो नेता जाट समाज से आते थे, इसलिए उनके नाम आपसे कह रहा हूं कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा 2004 में जब haryana की राजनीति के अंदर haryana के जब मुख्यमंत्री बने, जब उनको congress ने मुख्यमंत्री पद का अपना नेता घोषित किया, तो उस समय चौधरी शमशेर सिंह सुरजेवाला राजनीति में सक्रिय थे, विधायक थे। उस समय रणदीप सिंह सुरजेवाला भी सक्रिय थे, उनके बेटे चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां, चौधरी सुरेंद्र सिंह, चौधरी बंसीलाल के बेटे चौधरी सुरेंद्र सिंह के निधन के बाद में उनकी धर्मपत्नी किरण चौधरी आ गई। किरण चौधरी के साथ में श्रुति चौधरी भी रही। चौधरी धर्मवीर सिंह भिवानी के विधायक, भिवानी डिस्ट्रिक्ट से आने वाले, आजकल सांसद जो हैं भारतीय जनता पार्टी में, वो ये तमाम नाम थे जो सक्रिय राजनीति के अंदर हुआ करते थे जाट समाज से। congress के अंदर नेता तो और भी थे, करण सिंह दलाल पलवल के विधायक, वो भी जाट समाज से, रघुवीर सिंह काद्यान इस समय वो सातवीं आठवीं बार सातवीं बार शायद विधायक हैं, वो भी जाट समाज से, आनंद सिंह दांगी थे धुरंधर नेता, वो भी जाट समाज के थे, और भी कई नेता थे। लेकिन ये जो प्रमुख नाम मैंने आपको बताए, और मैं अगर आपसे ये कह दूं दोस्तों कि इन सभी राजनेताओं को, इन्हीं सभी नेताओं को 2004 में मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने किनारे लगाना शुरू कर दिया किसी भी प्रकार से। शमशेर सिंह सुरजेवाला जी का बाद में देहावसान हो गया। रणदीप सिंह सुरजेवाला अगर राजनीति में सक्रिय रहे तो फिर वो उनका, क्योंकि सेंटर के अंदर, केंद्र के अंदर उनका जो पकड़ थी, जो उनका सामंजस्य बैठा हुआ था केंद्रीय राजनीति के अंदर, वो उसके बूते राजनीति के अंदर congress में टिके रहे, उनका कुछ ज़्यादा हिला नहीं पाए उनको। चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां जो 2009 में विधानसभा का चुनाव हार गए और उनको केंद्र में वजीर बनने नहीं दिया भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने। ये बात कभी वीरेंद्र सिंह जी ने खुद कही थी, चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां ने खुद कही थी कि मैं तो सेंटर में मेरी बात बन जाती, लेकिन रिश्तेदार यानी कि हुड्डा साहब उनके भाई हैं, चचेरे ममे ममेरे फुफेरे भाई हैं दोनों, और कहा था कई बार ये दर्द भी उनका छलका था हुड्डा साहब को लेकर के।
किरण चौधरी के लिए कहें तो मंत्रालय तो उन्होंने संभाला, लेकिन उनको किनारे करने की कोई कसर नहीं छोड़ी और अंतोगत्वा अंत में ये हुआ कि अब जो 2024 में लोकसभा चुनाव के लिए श्रुति चौधरी को टिकट नहीं मिला, श्रुति चौधरी का टिकट कटा और इसके सब के चलते किरण चौधरी congress को टाटा बाय बाय कह गई, भारतीय जनता पार्टी में चली गई। खुद अब राज्यसभा सदस्य हैं, बेटी प्रदेश सरकार में वजीर है। एक मैंने आपको नाम कहा था चौधरी धर्मवीर का। चौधरी धर्मवीर एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने लाल परिवार की तीन पीढ़ियों को हराया। चौधरी धर्मवीर ऐसे नेता हैं जिन्होंने चौधरी बंसी लाल को हराया, जिन्होंने चौधरी सुरेंद्र सिंह को हराया और उन्होंने हराया श्रुति चौधरी को। दादा पोती और बेटा बीच में आ गए, तीनों पीढ़ियों को उन्होंने चुनावी शिकस्त दी। ऐसे धुरंधर नेता थे, लेकिन उनको भी धीरे धीरे ऐसा किनारे किया कि वो पार्टी छोड़कर ही चले गए। ये तमाम बहुत सारे नाम हैं दोस्तों। रघुवीर सिंह कादियान चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बिल्कुल साथ रहते हैं, लेकिन 2009 के अंदर वो विधानसभा अध्यक्ष बन गए थे और उससे पहले उनको जब पहली बार विधायक थे 2004 की सरकार में, तो उनको 2005 की सरकार में, तब उनको ना कोई वजीर और ना कोई और पोर्टफोलियो दिया गया था। यानी कि जो मैं आपको बता रहा हूं कि तमाम जाट नेताओं को, और आज की बात करें, आज की बात में तो दोस्तों यहाँ तक बात आ जाती है कि जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के विरोधी नेता हैं राजनीति के अंदर, चाहे वो जाट समाज से हैं, चाहे वो किसी और ब्राह्मण, पंजाबी, अग्रवाल, वैश्य समाज, दलित समाज, किसी समाज के हैं, वो यहाँ तक कहते हैं कि अपने बेटे को राजनीति के अंदर haryana के अंदर सेट करने के लिए चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने congress के अंदर तमाम नेताओं की राजनीतिक बलि दी। तो मैं आपको जो बता रहा था कि जाट समाज की जो राजनीति के अंदर से थी, बड़े नेताओं को चुपके चुपके अंदाज से उनको साइडलाइन करते जाना, ये एक अदा थी चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की और जिसका असर आज सामने भी आता है। आप देखें तो चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां के बेटे ब्रजेंद्र सिंह उचाना में चुनाव हार गए मात्र बत्तीस वोट से, और उसके अंदर दो नेता खड़े हुए थे। अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी किसी को जाकर मनाते तो शायद कोई बैठ भी जाता चुनाव में। मैं आपको एक बात यहाँ पे और जोड़ूंगा दोस्तों कि जो राजनीतिक के अंदर रहे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के साथ, congress के साथ में, उनको ये दिखाना भी पड़ा हुड्डा साहब को कि भाई आपकी छत्र छाया में रह लेंगे, लेकिन चलने दीजिए सब। उचाना के अंदर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की रैली यही इंगित करती है, यही इशारा करती है। चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां छोड़ करके भी गए और वापस भी आए, और ये इशारे इशारे बताते हैं राजनीति के। खैर, अब बात आ जाती है दूसरे राजनीतिक परिवार चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी देवीलाल परिवार की। अगर मैं ये कह दूं कि 2019 के अंदर, 2019 में अगर इंडियन नेशनल लोकदल एक होती, उसका जो अस्तित्व जो एक रहता, तो शायद haryana की बहुत बड़ी वो शक्ति होती और शायद वो सत्ता के अंदर भी आ जाती। ये बात abhay singh chautala भी कहते हैं, ये बात dushyant chautala भी कहते हैं, लेकिन आप आम जन के बीच जाकर के बात करें तो लोगों के बीच में के टी सब नजर आती है। ऐसे abhay singh chautala भी कहते हैं कि दुष्यंत की वजह से राज नहीं आया, और dushyant chautala और डॉक्टर ajay singh chautala भी तमाम बातें कर सकते हैं।
haryana की राजनीति के अंदर पूरा आधिपत्य था chautala परिवार का, इंडियन नेशनल लोकदल का। 2014 के चुनाव से पहले वो समय शुरू हुआ। 2009 के चुनाव के बाद 2011 में जब ओम प्रकाश chautala और अजय सिंह chautala को जेल हुई और उसके बाद से वो समय शुरू हो गया कि जब धीरे धीरे इनेलो का बुरा समय आता गया। एक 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 करके एक एक करके ऐसे हालात बनते चले गए। हालांकि 2014 के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल haryana का प्रमुख विपक्षी दल बना। 2014 से और 19 के बीच में, और जब फिर चुनाव नज़दीक आ रहे थे 18-19 के दौरान में, ये वो दौर था जब चौधरी देवीलाल के परिवार के अंदर फूट शुरू हुई, लड़ाई शुरू हुई। इधर दो पार्टियां बन गई, चाचा भतीजा अलग हो गए, दादा पोता बाप बेटा ये सब अलग हो गए, आमने सामने हुए, और सही कहें तो महाभारत का नज़ारा सामने आ गया। वो महाभारत का दृश्य जिस पर में कि कौरव पांडव सगे जो चचेरे भाई थे वो आमने सामने हुए थे, कुछ ऐसे ही हालात चौधरी देवीलाल परिवार, ओम प्रकाश chautala परिवार के हुए। और जब मैं आपको बता रहा था कि अगर यही बात यहाँ कर लें, चौधरी ओम प्रकाश chautala परिवार के अंदर चौधरी देवीलाल के बड़े करीबियों में रहा करते थे प्रोफेसर संपत सिंह, चौधरी धीरपाल, ये राज संभालने वाले लोगों में हुआ करते थे। लेकिन जब 1999 में चौधरी बंसीलाल की सरकार को गिरा करके जब ओम प्रकाश chautala मुख्यमंत्री बने और फिर जब 2000 में पूरी तरह सत्ता में आए, तो फिर कहीं ना कहीं धीरे धीरे प्रोफेसर संपत सिंह, चौधरी धीरपाल, उनकी जो राजनीतिक शक्ति और क्षमता थी उसको कम कर दिया गया। संपत सिंह जो कभी मेन स्ट्रीम के नेता हुआ करते थे, जो कभी सुपर CM माने जाते थे चौधरी देवीलाल के समय में, और वो समय आया कि उनको भी देखना पड़ा कि कहीं कोई पूछेगा। एक बार प्रोफेसर संपत सिंह पलवल आए थे, haryana के वित्त मंत्री होते, चौधरी ओम प्रकाश chautala haryana के मुख्यमंत्री थे। तो उस समय उन्होंने जो बातें की थी वो दूरगामी संदेश था उनका। उसी समय पर उन्होंने कहा था कि जो राजनीति चौधरी देवीलाल करवाया करते थे वो राजनीति आज नहीं बची इंडियन नेशनल लोकदल में। उनका जो लब्बो लुआब ये था। खैर, जो मैं आपको बता रहा था कि एक तरफ चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिनकी congress में तूती बोली लगातार 2004 के बाद से तो खासकर और आज तक बोलती है, और दूसरी तरफ चौधरी ओम प्रकाश chautala, चौधरी देवीलाल का परिवार, दोनों ही परिवारों ने जहां एक तरफ हुड्डा साहब अपने जो आज के राजनीतिक लोग कहते हैं कि अपने बेटे को आगे बढ़ाने के लिए, विरासत को आगे बढ़ाने के लिए, और दूसरी तरफ अगर बात आ जाती है तो चौधरी ओम प्रकाश chautala परिवार पर कि जिनमें राज लेने के लिए आपसी इस प्रकार से परिवार अलग अलग हुआ, छिन्न भिन्न हुआ, जिससे कि जो मैं आपको बता रहा था कि जाट समाज के नेताओं के बीच में जो खासकर हुक्के पर चौपा चौपाल पर हुक्के गड़गड़ाहट के बीच में, और इसके अलावा जहां राजनीतिक बातें हुआ करती हैं, खेस पर बैठे हुए या कहीं भी हों, आज ये चर्चा चलती है कि जो haryana की प्रमुख धारा में थी वो राजनीति से कहीं दूर होते गए। वैसे आप हमारी बात से दोस्तों कितना सहमत हैं? आज चर्चा इस बात की भी है कि क्या भविष्य में आने वाले समय में haryana के अंदर कोई जाट नेता मुख्यमंत्री के पद तक पहुंच पाएगा? अगर कोई जाट नेता उभर करके आएगा सामने तो कौन सा नाम हो सकता है? आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। और सबसे प्रमुख बात, आप हमारी इस बात से कितना सहमत हैं कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा परिवार और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला परिवार, इन दोनों परिवारों ने जाट समाज की राजनीति को कहीं ना कहीं खंडित किया? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।